भाजपा के राश्री नेत्रित के छतिसकर दोरे के प्रभाब पर कॉंग्रिस प्रदेश अधक्ष दीपक बैज ने कहा कि भाजपा के पास पूरे देश में कोई मुद्दा नहीं है तमाम मंत्रियों के पास कोई मुद्दा नहीं है जनता के बीच भाजपा कुछ नहीं बोल के वल जनता के बीच कांग्रيस की बुराय करती निजर आई। कांग्रीस के मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ रही है य। जनता देख रही है। वही कॉंग्रेस की न्याय गैरिंटी के फॉर्म भरने पर दीपक पैश ने कहा कि कॉंग्रेस को इसका फायदा मिल रहा है इसलिए घर से निकल का लोग वोट कर रहे हैं और जनता देश के मुद्दों और जनता के मुद्दों के लिए इसलिए लोग जनता के बीट में बोल भी नहीं पारें टच भी नहीं कर पारें